हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं। तो आज हम अपना नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है सर्कल्स। सर्कल्स आपने 9th class में भी पढ़ा है। वैसे यहाँ पे हमें थोड़ा उससे आगे पढ़ना है, क्लास 10th का मैथ्स हम पढ़ने जा रहे हैं। तो जो सर्कल्स होगा यहाँ पे वो क्लास 9th के सर्कल से थोड़ा सा हटके होगा। जैसा आपने सर्कल्स पढ़ा है, आपने पोइम्स भी पढ़ी हैं बच्चों, अ, छोटे बच्चों की पोइम्स जो होती हैं, आपने खुद अब पढ़ के आ रहे हो L K G U K G class से, आपने फर्स्ट क्लास में पढ़ा होगा कि मम्मी की है रोटी गोल, पापा का है पैसा गोल। तो ये पोएम आपने बहुत पढ़ी है। तो जो गोल चीजें होती हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, मैथ्स की लैंग्वेज में उसे हम सर्कल बोलते हैं। तो सर्कल आपका दिखता कैसा है आपको सबको पता है, जो गोल गोल होता है एकदम, और उसके बीच में एक छोटी सी बिंदी होती है, इसको हम क्या बोलते हैं, सर्कल बोलते हैं। वैसे परफेक्ट सर्कल नहीं है, बट मैंने कोशिश किया बनाने की ये सर्कल बन जाए, लगभग लगभग परफेक्ट सर्कल बन रहा है, ठीक है। तो ये जो आपका पॉइंट होता है इसको हम बोलते हैं सेंटर ऑफ द सर्कल, ठीक है। तो ये आपने अब तक पढ़ा है कि सर्कल क्या होता है। अब अगर हम बात करें कि डेफिनेशन क्या होती है, देखिए मैथ्स पढ़ रहे हैं, मैथ्स में हर चीज की डेफिनेशन होती है, तो सर्कल की डेफिनेशन क्या होती है, तो ये सब चीजें हम कहां पढ़ेंगे, हम ये अपने चैप्टर 10th जो हमारा चैप्टर है सर्कल्स, इसमें पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस चैप्टर के अंदर आप क्या-क्या चीजें पढ़ने वाले हैं, सबसे पहले मैं इसका इंट्रोडक्शन करवाऊंगा आपके साथ, फिर उसके बाद हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे the relationship between a line and a circle. ये आपने बुक में कहीं नहीं देखा होगा, ये लिखा हुआ इंट्रोडक्शन आपकी बुक में लिखा हुआ मिल जाएगा आपको। ये चीज आपको नहीं मिलेगी कि relationship between a line and a circle. मैंने इस जो मैंने लिखा हुआ है रिलेशनशिप, इसमें मैंने सारे कंटेंट जो आपके बुक के हैं उसको मैंने समेट के यहां पे रख दिया एक साथ, और इसको जब मैं कंसेप्चुअल वीडियो करवाऊंगा तब मैं आपको बताऊंगा कि इसका मतलब क्या है। तो इस चैप्टर में हम पढ़ने जा रहे हैं relationship between a line and a circle. तो चलिए हम शुरू करते हैं अपनी जर्नी को।